हमने बहुत से योगियों के बारे में पढ़ा हैं, जो समय की यातरा करते हैं. एक सेकंड के एक हिस्से में वे भारत से चीन चले गए. ऐसा ही कुछ हुआ था. लेकिन उन दिनों कोई चीन नहीं चाता था. सिर्फ आज कल लोग चीन जा रहे हैं. वे एक सेकंड के एक हिस्से में यात्राय कर सकते थे क्या ऐसी यात्रा मन या शरीर के साथ होती है या क्या ऐसी यात्रा संभव है यात्रा करने की कोई जरूरत नहीं है समय और स्थान आपके मन के द्वारा पैदा किया हुआ ब्रहम है अगर आप उसके पार चले जाएं तो फिर यहां और वहां नहीं होगा अभी और तब नहीं होगा और अगर आप वैसे हैं और लोग ग्रहन करने के लिए तैयार हैं देखे फिलहाल मान लीजिए हमारे पास एक ट्रांस्मिटर हो यह वाकई अभी हो रहा है मैं यहां बोल रहा हूँ यह तारें मुझ से जुडी हुई नहीं है देखे कोई तार नहीं है मैं यहां बोल रहा हूँ और ये हर जगह सुनाई दे रहा है हाँ, बिना तारों के क्योंकि ये ट्रांस्मिट हो रहा है ट्रांस्मिट होने की वज़े से जो मैं बोल रहा हूँ वो हर जगह सुनाई दे रहा है तो खुद को ट्रांस्मिट करने की शमता यानि आप कितना ट्रांस्मिट कर सकते हैं बस इसी पर निर्भर करता है कि आप कितने नहीं है क्या ये शारीरिक है, क्या ये मांसिक है, क्या ये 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 वो है ये सारे बटवारे आपके मन ने किये हैं क्या आप स्पष्ट रूप से बता सकते हैं कि आपका शरीर कहां है और आपका मन कहां है। हम सिर्फ समझने के लिए उस तरीके से बात कर सकते हैं। बोध पाने के लिए नहीं, अनुभव पाने के लिए नहीं। आप अपने मन को या शरीर को या किसी भी अन्य हिस्से को अलग से महसूस नहीं कर सकते हैं, है न? अगर आपमें मन नहीं होता, तो क्या आप शरीर का अनुभव कर पातें? नहीं. तो क्या आप जानते हैं कि अभी आपका मन कहा है क्या आप जानते हैं नई तो बस आप हैं क्या आप समझे बाकी हर चीज कल्पना है बस आप काफी है बहुत सारी चीजों की कल्पना मत कीजिए बहुत सी चीजों की कलपना मत कीजिए क्योंकि आप केवल इस पूरे मुद्दे को उलजा रही है सुलजाने के बजाए आप मुद्दे को उलजा रही है आप इसे जटिल बना रही है तो समय, स्थान, ये सभी चीजें आपके दिमाग में है इनका अस्तित्व नहीं है अगर आप बस यहां बैठें और अपने मन के शिकार न बने तो जो यहां है, वो वहां है और जो वहां है, वो यहां है आप कहीं नहीं गए, सब कुछ यहीं था बात बस यही है आप कहीं नहीं है